हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। आज का बाजार का जो सत्र रहा बहुत ही रेंज बाउंड रहा। nifty ने एक रेंज में ट्रेडिंग की। दोस्तों बाजार एक बुल ट्रेंड में चल रहा है। बाजार ने सभी जितनी भी नेगेटिव न्यूज़ बाजार में आ सकती थी उनको सबको डिस्काउंट किया है, चाहे वो तालिबान से फाइट हो चाहे कोई भी हो। बहुत दिनों के बाद ये वीडियो आपके लिए शूट कर रहा हूँ। बड़ा इंटरेस्टिंग बाजार बनता दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बाजार लगातार चढ़ रहा है।
Vipul Kaushik, stock market trader, trainer and mentor is back with his masterclasses.
लोग सोच रहे हैं कि बाजार गिरेगा या नहीं गिरेगा या बाजार में करेक्शन की शुरुआत हो जाएगी। दोस्तों बाजार समझ लीजिए फॉरवर्ड लुकिंग रहता है। बाजार हमेशा आगे की देख के सोचता है। हम लोग आज में जीते रहते हैं। हम लोगों को लगता है कि आज का सपोर्ट क्या है, कल का सपोर्ट क्या रहने वाला है, कोई बैड न्यूज़ बाजार को ट्रिगर करेगी या नहीं करेगी, या कोई अच्छी न्यूज़ बाजार को ट्रिगर करेगी नहीं करेगी। बट बाजार जो लोग चलाते हैं वो एक जिसको हम स्मार्ट मनी कहते हैं, उसको फॉरेन का फंड्स कह सकते हैं, एफडीआई कह सकते हैं, एफबीआई कह सकते हैं, एफआईआई कह सकते हैं, बहुत सारे ऐसे बिग स्मार्ट ट्रेडर इन्वेस्टर्स कह सकते हैं जो बाजार का रुख बदलते हैं। और दोस्तों जो लोग बाजार में पैसा लगा रहे हैं शायद उनको कहीं ना कहीं वो पता होता है कि इकोनॉमी किस तरफ जा रही है, बाजार किस तरफ जा रहा है, क्या सेंटिमेंट्स हैं, कहीं ना कहीं उनको रुझान पता होता है। मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि you should always trade only with the trend. जैसा ट्रेंड हो वैसा बदल जाइए। बाजार तेज हो गया है तेज हो जाइए, बाजार मंदा हो गया है मंदा हो जाइए। अगर आपको बियर और बुल दोनों बनना है तभी बाजार में सक्सेसफुल हो सकते हैं। बाजार एक रेंज में रहा। अगर बाजार को देखा जाए तो बाजार सुबह खुला बड़ा अच्छा लग रहा था कि आज अठारह हजार पार हो जाएगा, सत्रह हजार छह सौ, सात सौ, आठ सौ लोग बड़े बुलिश होते हैं। लोगों के सोचने से बाजार नहीं चलता। सत्रह हजार चार सौ उनतीस के आसपास का हाई लगाया बाजार ने और उसके बाद देखा जाए तो सत्रह हजार तीन सौ इकसठ के आसपास का लो लगाया। उसके बाद बाजार पूरे दिन उसी एक रेंज में रहा। वॉल्यूम वाइज देखा जाए तो वॉल्यूम भी ड्राइड आउट हुई आखिरी के दोपहर के सत्र में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स देखने को नहीं मिली, बट आखिरी के पंद्रह मिनट में वॉल्यूम्स फिर से पिकअप की और बाजार एक ठीक ठाक से बुलिश कैंडल बना के, ग्रीन कैंडल बना के बंद हुआ। लगा बाजार में फिर से बाइंग आ सकती है। अब देखना होगा बाजार का रुख क्या होगा। यहाँ पे जो ट्रेडर रहेंगे, ट्रेडर्स के लिए जो सेंटीमेंट रहना चाहिए, जो लेवल एनालिसिस होना चाहिए, उसको हम कैसे समझा जाए। बाजार हाई पे है तो बाजार की नियर सपोर्ट्स कैसे फाइंड आउट करेंगे। बाजार का नियर सपोर्ट रहेगा सत्रह हजार तीन सौ अड़सठ के आसपास में, और अब रेजिस्टेंस जो आज का जो हाई था, जो लाइफ टाइम हाई अभी तक बना है, उसी को हम रेजिस्टेंस एरिया मान लेते हैं। हर हाई के आसपास में लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, कुछ ना कुछ लोग अपनी पोजीशंस को बुक करते रहते हैं, तो वहां पे एक रेजिस्टेंस एरिया मिलता है, एक सप्लाई जोन मिल ही जाती है कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे अगर हम थोड़ा टीटीसी की मदद लेने की कोशिश करें, which is called as trend trading calculator, तो ये भी देखिए अब जो breakout लेवल जो हमारे निकल के आ रहे हैं that is seventeen thousand four twenty four, सत्रह हजार चार सौ चौबीस के ऊपर ही बाजार तेज दिखाई देता है। अगर वो इसके ऊपर निकल जाता है तो यहाँ से breakout सत्रह हजार सात सौ के आसपास तक nifty को लेके जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रहेगा, पोजिशनल स्टॉप लॉस, दो तरह के स्टॉप लॉस मैं आपको दे रहा हूँ। सत्रह हजार दो सौ बानवे का रहेगा हमारा स्विंग स्टॉप लॉस जो पोजिशनल ट्रेड करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि ये जितनी भी लेवल एनालिसिस है, ये मेरी अपनी एनालिसिस है, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है। कोई भी ट्रेड लेने से पहले अपना लेवल एनालिसिस कर लीजिए, अपनी दिमाग लगा लीजिए, उसके बाद ही ट्रेड लीजिए, क्योंकि ये मेरी एनालिसिस है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, मेरे टूल्स हैं, दोस्तों ये trend trading calculator मेरे स्टूडेंट्स को बिल्कुल फ्री मिलता है। दोस्तों डेली क्लास में मैंने क्लियरली कह दिया था कि एक्साइड इंडस्ट्रीज ने अपना बॉटम बना लिया और उसके बाद वो आने वाले तीन से चार सत्र के अंदर में कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट चल गया। ऐसा कैसे होता है? ये होता है करेक्ट डेटा को रीड करना। आपको ऑप्शन चेन को रीड करना आना चाहिए, आपको डेटा को रीड करना आना चाहिए, आपको चार्ट को रीड करना आना चाहिए। अगर आप ये सब चीज़ें रीडिंग कर सकते हैं तो बाजार आपको कभी हराएगा नहीं, बाजार में कभी हार नहीं सकते। बट अगर आपको रीडिंग नहीं करनी आती, आपके पास टाइम नहीं है, तो तो फिर बाजार आपके लिए नहीं बनाया। अब तो मार्जिन रूल्स भी बहुत स्ट्रिक्ट हो गए हैं, हंड्रेड परसेंट मार्जिन आपको रखना है ट्रेड करने से पहले, इन्वेस्ट करने से पहले, पोजीशन लेने से पहले। तो दोस्तों अब आपको अपने पैसे से काम करना होगा। अगर अभी भी आप पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं तो गाइस मेरे हिसाब से बाजार में बहुत लंबा करियर आपका नहीं है, आपकी अपनी चॉइस हो सकती है। मैं अपने आप को पोजिशनल ट्रेडर में कन्वर्ट कर चुका हूं, मैं अपने आप को स्विंग ट्रेडर में कन्वर्ट कर चुका हूं। मैं बाजार में पोजीशंस लेके काम करता हूं अपने पैसे से। मैं पिछले एक साल से काम कर रहा हूं। मैं आपको कहता आ रहा हूं कि अपने पैसे से काम कीजिए। अगर आप बाजार के साथ नहीं चेंज होंगे तो बाजार आपको चेंज कर ही देगा, या तो बाजार आपको बाहर कर देगा बाजार से, या आपको चेंज करके देगा। अब आपके सामने nifty के लेवल्स मैंने आपको दे दिए हैं। सत्रह हजार चार सौ चौबीस का एक मेकआउट या breakout लेवल रहेगा। सत्रह हजार चार सौ चौबीस के ऊपर nifty निकलती है, आप बाय कर सकते हैं। इंट्राडे का स्टॉप लॉस रहेगा सत्रह हजार तीन सौ छियासी का, seventeen thousand three eighty six का स्टॉप लॉस के साथ में राइड करेंगे। थ्री एटी सिक्स के नीचे बाजार निकलता है। अगर आपको शॉर्ट करना है तो सत्रह हजार चार सौ तीस का आपका स्टॉप लॉस रहेगा और हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा सत्रह हजार तीन सौ पचास का और उसको तोड़ता है सत्रह हजार तीन सौ बीस का ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर सत्रह हजार चार सौ चौबीस से ऊपर निकलता है तो I can really see bank Nifty going and touching seventeen thousand five fifty six and सत्रह हजार छह सौ नब्बे तक के लेवल आ सकते हैं। चलिए देखते हैं bank nifty का रुझान कैसा दिखाई दे रहा है। bank nifty भी देखिए गाइस, जब मैं आपको कह रहा था छत्तीस हजार पार करना बहुत मुश्किल हो रखा है, जैसे ही बाजार ने छत्तीस हजार को पार किया वहां से bank nifty ने आपको हजार पॉइंट की रैली दे दी। मैंने आपको कहा था थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास आ जाएगा। जिनको विश्वास नहीं है जाइए पुराने लाइव सेशंस देखिए, वहां पे मैंने आपको क्लियर कट हिंट दिया था। अब यहाँ पे देखा जाए तो bank nifty भी एक रेंज में रही, जो लो रहा ऑलमोस्ट thirty six thousand seven twenty five के आसपास में। अब bank nifty की क्लोजिंग हमारी अगर देखा जाए कहाँ हुई है वो देख लेते हैं। बेयरिश चैनल बना के बंद हुई है, एक डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा था इंट्राडे में, बिल्कुल बाजार में प्रॉफिट बुकिंग लगातार आती हुई दिखाई दे रही थी। अगर आप देखना चाहे तो ट्रेंड को देख सकते हैं, एक lower high and lower low के पैटर्न को फॉर्मेशन को बनाया गया, जो आज की डेट में बच्चे को भी पता होगा कि ये ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। अब bank nifty का जो breakout रहेगा, नेक्स्ट breakout छत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ के ऊपर ही breakout होगा। जब तक bank nifty छत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ से ऊपर नहीं चलती है, मैं bank nifty बाइंग नहीं करने वाला हूं, ना ही मैं उसकी सजेशंस देने वाला हूं। जो लोग बाय करेंगे छत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ, thirty six thousand eight sixty four के ऊपर ही बाय करने वाले हैं with positional stop loss below thirty six thousand six seventy two. इसके नीचे फिर से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, बहुत ही अच्छे से आ सकती है। इंटरडे में बाइंग करने वाले लोग छत्तीस हजार सात सौ पचपन के ऊपर में बाय करेंगे, सेवन फिफ्टी फाइव के ऊपर में with positional with intraday stop loss of thirty six thousand six ninety two and below. उसके नीचे थोड़ा बहुत लगा सकते हैं, थोड़ा सा डिविएशन आप कर दीजिएगा, बिल्कुल पिन पॉइंट होने की जरूरत नहीं है। अगर सत्रह सात सौ पचपन के ऊपर bank nifty निकलती है तो bank nifty आराम से आठ सौ दस के आसपास, आठ सौ बीस के आसपास जा सकती है। और एक बार वो आठ सौ चौंसठ के ऊपर निकल गई तो गाइस आपको पकड़नी मुश्किल होगी, सैंतीस हजार दो सौ पचास के लेवल आपको देखने को वापस से मिलेंगे। गाइस अगर आप मेरे लाइव सेशंस में आते रहे हैं, जो मैं कभी कभी करता हूँ, आजकल तो मैं इतना रेगुलर नहीं हूँ कुछ इश्यूज की वजह से, बट मैंने आपको कहा था कि रिलायंस 2400 टच करेगा गाइस। रिलायंस ने 2400 टच किया। मैंने कहा था कि 2025 के आसपास आप इसका एक बॉटम फॉर्मेशन देखेंगे, 2025 के ऊपर वो नहीं गया। देखिए ये लास्ट कैंडल थी जो हमारे स्टूडेंट्स ने ही बाय किया था। मैंने आपको बार बार लाइव सेशंस में रिकमेंड किया था कि once Reliance moves it will hit 2400। देखिए रिलायंस ने 24,080 के आसपास मोटा मोटा 2500 को टच कर दिया गाइस। अच्छे स्टॉक्स में अच्छी पोजीशंस बनाइए, अच्छा ट्रेड कीजिए, तभी मजा आएगा। और हाँ, अगर आप सीखना चाहते हैं तो yes, I am heading towards my Ahmedabad class now after my Delhi class. Ahmedabad की क्लास है 11 और 12 सितंबर को। जी हाँ, सिर्फ कुछ दिन बचे हैं, कुछ ही सीट्स बाकी हैं। बहुत लंबी क्लासेस नहीं ले रहा हूँ गाइस, बहुत छोटी छोटी क्लासेस ले रहा हूँ। अगर आप आना चाहते हैं, if you really want to master yourself into this number game, सीखना चाहते हैं कि ये बाजार कैसे चलता है, क्यों चलता है, क्या सेंटिमेंट्स है, क्या साइकोलॉजी है, इस क्लास में आपको क्या बेसिक चार चीजें सिखाई जाएंगी। क्या खरीदें, क्यों खरीदें, कहाँ खरीदें और कब बेचें। यही नहीं आता है लोगों को, क्या खरीदें, कहाँ खरीदें, क्यों खरीदें और कहाँ बेचें। अगर ये सब चीज़ों का आंसर अगर आपके पास है तो आपको कहीं कुछ सीखने की जरूरत नहीं है। प्रैक्टिस कीजिए, भरोसा कीजिए, ट्रेड आपको पैसा देगा ही देगा। नहीं है तो सीखिए, मुझसे सीखिए, जिससे भी सीखना है सीखिए। थैंक यू गाइस, मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।